नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके और हमारे अपने प्लेटफॉर्म Exam Power के ऊपर। दोस्तों, सीबीएसई ने साफ-साफ ये कह दिया है कि मीडिया के अंदर जो भी न्यूज़ फैलाई जा रही है वो ऑफिशियली नहीं है। यानी कि बहुत सारे यूट्यूबर हैं, बहुत सारे टीचर हैं जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की न्यूज़ बता रहे हैं कि पेपर ऑब्जेक्टिव होगा, पेपर सब्जेक्टिव होगा। तो सीबीएसई ने ऑफिशियली कल 3 तारीख को जो है वो एक नोटिस जो है वो जारी किया है। उसमें डायरेक्टली साफ-साफ शब्दों में लिखा है कि आपका जो पेपर होगा वो ऑब्जेक्टिव तो नहीं होगा। अगर आपका पेपर सब्जेक्टिव नहीं होता है तो आपको जो नंबर दिए जाएंगे वो टर्म 1 के आधार पे दे दिए जाएंगे। आपके स्कूल में जो यूनिट टेस्ट होते हैं, जो एग्जाम्स होते हैं, उनके आधार पे आपको नंबर दे दिए जाएंगे। लेकिन अगर <clears throat> paper जो है वो ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, अगर आपको ये जानना है तो आप सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं और 3 तारीख को एक नोटिस जो है वो सीबीएसई ने जारी किया था, उसमें आपको साफ-साफ शब्दों में लिखा हुआ मिलेगा कि पेपर जो है वो ऑब्जेक्टिव किसी भी कंडीशन पे नहीं होगा। या तो आपका पेपर सब्जेक्टिव होगा, और अगर पेपर सब्जेक्टिव नहीं होता है तो उस केस में आपको जो नंबर दिए जाएंगे वो टर्म 1 के आधार पे दिए जाएंगे। तो दोस्तों, आपको तैयारी केवल सब्जेक्टिव के अकॉर्डिंगली करनी है, आपको सब्जेक्टिव के अकॉर्डिंगली जो है वो पेपर की प्रिपरेशन करनी है। हो सकता है कि हालात जो हैं वो सुधर जाएं, अगर हालात सुधरते हैं तो आपका जो टर्म 2 है वो होगा और सब्जेक्टिव होगा। ये ऑफिशियली सीबीएसई ने जो है वो साफ-साफ जो है वो कह दिया है। अगर आपको इस बारे में नहीं पता है तो आप डिटेल से सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं और वहीं पे कनेक्ट रहें। वहां से जो न्यूज़ आती है वो मैं आपको इस Exam Power चैनल के ऊपर प्रोवाइड कराता हूं। मैं एक भी न्यूज़ जो है वो ऐसी वैसे आपको नहीं प्रोवाइड करा रहा हूं। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टर्म 2 की प्रिपरेशन भी मैं आप लोगों को इसी चैनल के ऊपर कराने वाला हूँ। तो I hope कि आज का जो ये वीडियो है ये काफ़ी पसंद आया होगा आप लोगों को। अगर ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए। सारी बातें मैं जो है वो आपको डिटेल से बता दी गई हैं। बिना टाइम वेस्ट किए हुए क्वाड्रेटिक इक्वेशन 9 जनवरी को लाइव होने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मचाते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर। तब तक के लिए हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, खिलखिलाते रहना। Tata bye bye, take care, love you, keep supporting and keep sharing.